Hello everyone, welcome to Seven Learners. My name is Gufrana Asmat और आज का सेशन जो है हमारा वो World Heritage Sites के बारे में है। जो इंडिया में हमारा जितना भी साइट्स है उस साइट्स को मैं एक्सप्लेन करूँगी आपको, ईयर वाइज में बताऊँगी एंड कुछ ट्रिक्स बताऊँगी जिसके वजह से आपको जो साइट्स के लोकेशन है वो प्रॉपरली याद हो जाएंगे। तो सबसे पहले अगर हम World Heritage Sites बोलते हैं तो ये World Heritage Sites का क्राइटेरिया क्या होता है सिलेक्शन का। तो कुछ साइट्स जो होते हैं हमारी गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है उन साइट्स को, ओके। तो अगर वो साइट्स हमारे तरफ से नॉमिनेट होता है तो वो साइट बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू वाला साइट होना चाहिए और उसमें उस साइट्स में, अ, एटलीस्ट, अ, वन क्राइटेरिया मैच होना चाहिए जो टेन क्राइटेरियाज होते हैं उसमें। अब क्राइटेरिया मैं रफली आपको बता देती हूँ। वो कोई एक मास्टरपीस होना चाहिए, ह्यूमन क्रिएटिव, अ, जीनियस मास्टरपीस होना चाहिए, या फिर वो बहुत इंपॉर्टेंट इंटरचेंज ह्यूमन वैल्यू को, अ, रिप्रेजेंट करता है, cultural एरिया है वर्ल्ड का, या फिर आर्किटेक्चर में बहुत आगे है, ओके, कोई ट्रेडिशन को दिखाता है, बहुत extraordinary outstanding kind of building, या फिर कोई, अ, टेक्नोलॉजी असेंबल लैंडस्केप है, ह्यूमन हिस्ट्री से, अ, अगर रिलेटेड है, या फिर वो, अ, टैंजिबल, अ, आपका, अ, टैंजिबल साइट है जहाँ पे आपका लिविंग ट्रेडिशन जैसा है, कुछ बिलीफ से या फिर आर्टिस्टिक वैल्यू से है, तो इस हिसाब से आपका cultural sites डिसाइड होती है। अब नेचुरल साइट्स भी कुछ होते हैं, तो आपका जो World Heritage Sites है उसमें कुछ cultural sites होते हैं, कुछ नेचुरल साइट्स होते हैं। अभी नेचुरल साइट्स का क्या हो सकता है कि वो बहुत, अ, कंटेन करता हो superlative natural phenomena, exceptional natural beauty हो, ओके, अ, या फिर वो major stages of earth history ऐसा दिखा रहा हो, अ, रिकॉर्ड ऑफ लाइफ बता रहा हो, जियोलॉजिकल प्रोसेशंस को बता रहा हो, ठीक है, अ, significance ऑनगोइंग इकोलॉजिकल और बायोलॉजिकल प्रोसेस को दिखा रहा हो, तो एक्स वाई जेड ये सारे क्राइटेरियाज होते हैं। इन शॉर्ट आपको इन, इस चीज़ के ऊपर ध्यान नहीं देना है। Mm, uh, okay, I was checking just if the video is getting recorded or not, because sometimes what happens now, I'll be talking, uh, I'll, I'll finish recording and then I'll see that, uh, I have not yet switched on, uh, the record button, then I have to record it again, that's why I just checked it on. Okay, तो ये सारा क्राइटेरिया होता है। तो, अ, ये आपको कंडीशंस तो याद नहीं रखनी है, ठीक है। ओके, आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि World Heritage Site है ये आपको कौन सी ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर रही है, ये आपकी UNESCO डिक्लेयर करती है। कौन सी? UNESCO, ओके, ये जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, ओके। हम्म, ये, अ, जो आर्टिकल 53 बोलते हैं जिनीवा कन्वेंशन का, जिनीवा Convention. तो आपको एक और चीज़ ध्यान रखना है कि जिनीवा कन्वेंशन जो है वो आपका रिलेटेड है किस चीज़ से, World Heritage Site से। तो जिनीवा, जिनीवा कन्वेंशन के हिसाब से आपका जो cultural ऑब्जेक्ट या प्लेसेस ऑफ वर्शिप होता है, बिना प्रेजुडाइज के इनको प्रोटेक्ट करना होता है, ओके, ताकि कोई होस्टिलिटी ना हो उन हिस्टोरिक monuments के अगेंस्ट, क्योंकि लोग डिस्ट्रक्शन करने लगते हैं, पावरफुल लोग, अम, अगर वो दूसरे रिलीजियस सेंटिमेंट से रिलेटेड है। अ, ये जिनीवा कन्वेंशन आपका ये बोलता है कि, अ, ये जितना भी आपका एरिया है to use such objects in support of the military effort. तो इन शॉर्ट मेरे कहने का मतलब ये है, ये प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। तो हमारे इंडिया में जितने भी साइट्स हैं ना, वो डिक्लेयर होना स्टार्ट हुआ है 1983 से। तो आप जो ये स्टार्ट करेंगे 1983 से, देखिए 1983, तो आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे, आपको ये स्टार्टिंग का नंबर याद रखना है, ठीक है। तो अब हम एक एक करके सारा साइट्स देखते जाएँगे कि कब कब कौन कौन सा साइट्स डिक्लेयर हुआ है। तो सबसे पहले हम 1983 में आ जाते हैं। 1983 में आपको चार साइट्स याद करना है, ओके। तो आप जैसे यहाँ पे देखो ना, मैं 1983 लिख रही हूँ, तो 9 के नीचे 8 हो गया आपका, 3 प्लस 1, आप इस चीज़ को ध्यान देंगे, 3 प्लस 1 इज़ 4। तो 1983 में आपका चार साइट्स डिक्लेयर हुआ था। आपको डेट याद रखना है 1983। मैं अगेन अगेन बोल रही हूँ, मैं कुछ ट्रिक्स बताऊंगी, आप उसके बेसिस पे चीज़ों को याद रखेंगे। तो 198 तो नॉर्मल सा नंबर है, 3 प्लस 1 क्या होता है 4, तो चार साइट्स डिक्लेयर हुए थे। इसमें अजंता एंड एलोरा, ये तो बहुत सिंपल है, अजंता एंड एलोरा, क्योंकि आप हमेशा साथ साथ पढ़ते हो, अजंता एलोरा, अजंता एलोरा बचपन से पढ़ते हो ना, तो ये दोनों साइट्स जो है वो एक साथ डिक्लेयर हुई है। तो आप दो साइट याद रखेंगे, अजंता एंड एलोरा। उसके बाद इंडिया में सबसे फेमस क्या है, आपने बचपन में अपने बुक में कौन से साइट के बारे में पढ़ा है? जी हाँ, ताजमहल बहुत इंपॉर्टेंट है, बचपन से आप ताजमहल के बारे में सुन रहे हो। ताजमहल आपका कहाँ लोकेटेड है? ओके, ताजमहल आपका आगरा में रिलेटेड है, तो आप दो लोकेशन को याद रखेंगे, ताजमहल एंड आगरा फोर्ट। तो बताइए 1983 में चार साइट्स के नाम क्या हो गए? आप मेरे साथ साथ रिवीजन करने की कोशिश करिए। अजंता, एलोरा, फिर आप ताजमहल को याद करेंगे, ताजमहल से आपको आगरा फोर्ट को याद करना है। तो I hope so ये चार लोकेशन 1983 का आपको याद हो गया होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं दूसरे ईयर में। 1983 के बाद आता है 1984। 1984 में दोस्तों दो साइट्स लिया गया है। ओके, तो दो साइट्स जो 1984 में लिया गया है उसमें पहला जो आपका साइट है वो सन टेम्पल, सन टेम्पल है कोणार्क उड़ीसा वाला। ओके, तो आपको एक सन टेम्पल कोणार्क उड़ीसा वाला याद करना है। दूसरा जो है आपका group of monuments at Mahabalipuram जो कि तमिलनाडु में है। इसमें आपका Pancharatha temple, shore temple, Arjuna penance, desert of the Ganges, cave temple, जो महाबलीपुरम में जितने भी टेम्पल्स आते हैं ना वो सारे आपके इसमें आ जाएंगे। तो आपको पहले 1983 में मैंने कितने लोकेशन बताया, चार लोकेशन, वो याद हो गया। अब आपको नेक्स्ट आना है 1984, आप सेकंड वाले पे आ गए। सेकंड वाले पे आपको टू मीन्स टू लोकेशन आपको याद करना है। एक आप कोणार्क टेम्पल याद करेंगे, सन, सन टेम्पल याद करेंगे कोणार्क उड़ीसा वाला। अब देखिए सन के बारे में आप पढ़ रहे हैं ना, सन टेम्पल कोणार्क, तो इसको, इसको हम किस चीज़ से रिलेट कर रहे हैं, इसको हम, अ, महाबलीपुरम से रिलेट कर रहे हैं। तो ये दो लोकेशन है हमारा, तो एक आपका सन टेम्पल हो गया और दूसरा आपका महाबलीपुरम हो गया। तो इसको आपको साथ में याद करना है, सन टेम्पल एंड महाबलीपुरम, जो आपका 1984 का दो साइट्स हो गया। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि इसके लिए कोई खास ट्रिक नहीं है। 1984 का दो साइट याद करना है। 1983 का चार साइट कौन कौन सा, अजंता, एलोरा, आगरा फोर्ट हो गया आपका, और ताजमहल याद करना है आपको, चार, ताजमहल से आगरा फोर्ट। फिर अब सेकंड में आएंगे 1984, सेकंड नंबर है इसलिए दो साइट आपको याद करना है, कौन कौन सा, sun temple and Mahabalipuram. Next, next अब हम जाते हैं 1984 तक हम कर, कर चुके हैं, 1986 में, ओके, 84 के बाद 86 में, 85 में आपका कोई भी साइट डिक्लेयर नहीं हुआ था, तो हम 85 को स्किप करेंगे। अब 1986 का जो साइट है इसमें भी आपका चार साइट है, ओके। इन चारों साइट्स को याद करवाने के लिए मैं आपको एक ट्रिक दे रही हूँ, ठीक है। ये ट्रिक ये है कि, अ, आप लोग हमेशा प्लान बनाते हैं ना कि आपको गोवा जाना है, ओके, तो, अ, ये ट्रिक ऐसा है कि, अ, हमने गोवा के ख-, आप खजूर का नाम सुने, खजूर का एक पेड़ होता है, बहुत लंबा सा पेड़ होता है, तो किसी किसी का, अ, समझ लो किसी का ऐसा मकसद था कि उस पेड़ के ऊपर चढ़ जाना है, तो क्या करना, फतेह कर लेना है उस पेड़ को। तो ये ट्रिक ये है कि हमने गोवा के खजूर पे फतेह की, हमने, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, हमने गोवा के खजूर पे फतेह की। अब आपको इससे चार लोकेशन याद करना है, ठीक है। हमने से आपका, हम से आपका हम्पी हो गया, तो पहला लोकेशन हो गया हम्पी।
हमने गोवा, तो churches and convents of Goa, ये आपका दूसरा लोकेशन हो गया। ये आप इमेज में देखिए, ये आपका हम्पी हो गया आपका कर्नाटका स्टेट वाला। हमने गोवा के खजूर, खजूर मतलब खजुराहो ग्रुप ऑफ monuments, तो ये आपका खजुराहो ग्रुप ऑफ monuments जो मध्य प्रदेश में है, ये हो गया। मैं फतेह की, फतेह मतलब फतेहपुर सिकरी जो आपका अगेन यूपी आगरा में आता है। तो ये चार आपको 1986 का याद करना है। आपको, आपके लिए ट्रिक है, हमने गोवा के खजूर पे फतेह की, हम्पी गोवा का चर्चेस, ठीक है, खजूर से आपका खजुराहो, फतेह से आपका फतेहपुर सीकरी। देखिए इनिशियली ना आप चीज़ों को ऐसे ही बेतुका ट्रिक्स लगा लगा करके याद करेंगे, लेटर ऑन आपको इन ट्रिक्स की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बिलीव मी, लेटर ऑन आपको इस ट्रिक्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको ऐसे ही लोकेशन याद हो गया होगा। तो हम्पी आपका हो गया, हम्पी कर्नाटका, वहाँ पे बहुत सारा टेम्पल है, विरूपाक्ष टेम्पल, लक्ष्मी, लक्ष्मी नरसिम्हा टेम्पल, आपका अच्युतराया टेम्पल, वित्तला टेम्पल, मतलब इन शॉर्ट आपको हम्पी याद रखना है, हम्पी में जितने भी टेम्पल्स हैं, ठीक है। हमने गोवा, गोवा का आपका, अ, चर्चेस एंड कॉन्वेंट्स हो गया, Khajuraho group of monuments Madhya Pradesh वाला खजुराहो हो गया, एंड फतेह इज फतेहपुर सीकरी, तो 1986 हो गया। देखो दोस्तों, हमने स्टार्ट किया था कहाँ से, 1983 से। इसमें हमने कितने साइट्स याद किए, चार साइट्स याद किए। क्या क्या थे हमारे साइट्स, अजंता एंड एलोरा को हमको साथ में याद रखना है, फिर हम ताजमहल को याद करेंगे, उससे हम आगरा फोर्ट को याद रखेंगे। 1983 के बाद क्या था, सेकंड में 1984। 1984 में हमको दो लोकेशन याद करना है। दो लोकेशन कौन कौन सा है, एक हमारा सन टेम्पल है और सन के साथ हम किसको याद रखेंगे, महाबलीपुरम को याद रखेंगे। कौन सा, महाबलीपुरम। उसके बाद मैंने आपको बताया 1985 हम स्किप करेंगे, 1986 में हम आएंगे। 1986 में अगेन आपका चार साइट्स है। हमने गोवा के खजूर पे फतेह की, हम्पी, गोवा, खजुराहो एंड फतेहपुर सीकरी। उसके बाद आप नेक्स्ट आएंगे 1987 में। 1987 में आपका टोटल तीन लोकेशन है। कितना लोकेशन है 1987 में, आपका तीन लोकेशन है। तो ये तीन लोकेशन को याद करने के लिए फिर से मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ, बड़ा ही फटीचर टाइप का ट्रिक, ट्रिक है, बट ध्यान दो आप इस चीज़ से। इससे क्या होगा ना कि आपको सीक्वेंस में चीज़ें याद होते जाएंगी, ठीक है। इसका ट्रिक ये है, एलिफेंट लिख लो आप, एलिफेंट पत्ते खाता, मतलब एलिफेंट पत्ते खाता है, ये हमको पता है एलिफेंट पत्ते खाता है, लेकिन अभी कभी साउथ इंडिया में देखे हो एलिफेंट को काफ़ी डेकोरेट कर देते हैं, कभी-कभी एलिफेंट को कपड़ा पहना देते हैं। तो एलिफेंट पत्ते खाता एंड चोला पहनता, चोला पहनता, ये एक ट्रिक आपको याद रखना है। एलिफेंट पत्ते खाता एंड चोला पहनता। एलिफेंट से आपको बिल्कुल अंदाज़ा हो गया होगा, मैं एलिफेंटा केव्स के बारे में बात कर रही हूँ। पत्ते से आपको group of monuments at Pattadakal याद करना है। पत्तडकल है ना आपका कर्नाटका में, पत्तडकल, उससे पत्ते बना है। तो जो पत्तडकल वाला लोकेशन है आपका पत्तडकल, एंड चोला पहनता है, चोला से क्या हो गया, great Chola temples. Great Chola temples में क्या क्या टेम्पल्स आता है, एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ा होगा, बृहदेश्वरा टेम्पल, थंजावुर तमिलनाडु वाला, एरावेतेश्वरा टेम्पल, दारासुराम टेम्पल तमिलनाडु वाला। तो आपको क्या याद रखना है, तीन लोकेशन याद करना है। एलिफेंट, एलिफेंट क्या करता है, पत्ते खाता है और चोला पहनता है। तो एलिफेंटा, पत्तडकल, पत्तडकल आपका कहाँ है, कर्नाटका में, एंड चोला पहनता है तो ग्रेट चोला टेम्पल हो गया। तीन लोकेशन 1987 की याद हो गई। तो आपको 1983 का चार लोकेशन बिल्कुल याद हो गया होगा, 1984 का दो लोकेशन याद हो गया होगा, 85 आपको स्किप करना है। 1986 का मैंने आपको चार लोकेशन याद करवाया, आपको याद हो गया होगा। 1987 का मैंने अभी आपको तीन लोकेशन याद करवाया, आपको बिल्कुल ये याद हो गया होगा। अब 87 के बाद हम 88 को स्किप करेंगे और पहुंच जाएंगे कौन सा में, 1989 में। तो देखिए आप सीक्वेंस ऐसे याद रखिए, सबसे पहले हमने कहाँ से स्टार्ट किया था, 1983 से, 1984 में हमने किया, 1985 को हमने स्किप किया, हमने क्या लिखा 1986, फिर 1987 किया हमने, फिर हम 1988 को स्किप करेंगे, वापस से हम आएंगे 1989 में, 1989। अब I hope so कि आपको सीक्वेंस क्लियर हो रहा होगा। 1989 का है ना वो सांची स्तूपा है, तो इसको कैसे याद करेंगे, देखिए 1989, हाँ क्या ये सच नहीं है कि 8 के बाद 9 आता है? आप नंबर को देखिए 1989, जी हाँ ये बिल्कुल सच है, 89 में 8 के बाद 9 आता है, तो ये सच है, सांची स्तूपा। तो 1989 में क्या हो गया आपका, सांची स्तूपा। तो आपको ये लोकेशन 1989 वाली एक ही लोकेशन है, सांची स्तूपा। ये आपका कहाँ है, मध्य प्रदेश में है, एमपी में है ये आपका location, Sanchi stupa. Sanchi stupa, Buddhist monument Sanchi stupa का, इसमें आपका अशोकन पिलर, शुंग पिलर, ओके, कुछ इंस्क्रिप्शन सतवाहना पीरियड के, ये सब। बट इंटरनल वाला चीज़ तो आपको याद नहीं रखना है, आपको याद रखना है 1989 में कौन सा है, ये सच है कि 8 के बाद 9 आता है, सांची स्तूपा। ओके, इतना ख़त्म हो गया हमारा, ओके। हम्म, हमने 1989 तक कवर कर लिया। अब हम नेक्स्ट नंबर पे जाएंगे। नेक्स्ट नंबर जो है हमारा 1993 है। हमने 1989 तक कवर किया है, हम 1991, 92 को स्किप कर रहे हैं। तीन नंबर को हमने स्किप किया है इसलिए हम 93 में आ रहे हैं। ओके, 93 में दोस्तों आपको दो लोकेशन याद करनी, और ये दो लोकेशन है ना, देखिए सबसे स्टार्टिंग में, अब, अब क्या है ना कि देखिए स्टार्टिंग में हमने आगरा के बारे में पढ़ लिया था, तो जब हम आगरा के बारे में पढ़ लिए हैं वो मुग़ल से रिलेटेड है, उसके बाद दिल्ली में हमने कुछ भी नहीं पढ़ा है मुग़ल से रिलेटेड, तो दिल्ली नाराज़ नहीं हो जाएगा, इसलिए हम दिल्ली को खुश करेंगे। 1993 में दिल्ली का दो लोकेशन World Heritage Site में ऐड हुआ था। तो जो दो लोकेशन है ना, उसमें एक तो आप कभी भी दिल्ली आएंगे तो आप कुतुब मीनार घूमने के लिए जाते ही जाते हैं, तो एक कुतुब मीनार हो गया और दूसरा हुमायूं का टॉम्ब हो गया। ये दोनों लोकेशन आपकी कहाँ है? ये दोनों लोकेशन आपकी दिल्ली में है और ये 1993 में ये दोनों लोकेशन ऐड हुई है। ओके, तो 1993 में आपकी दो लोकेशन हो गई, Qutub Minar and Himalayan, sorry Humayun का टोम। ओके चलो इतना क्लियर हो गया। 1993 हमारा क्लियर हो गया। अब हम जो जाएंगे, देखिए उसके बाद ना 1999 में कुछ रेलवे वाला आया था, बट रेलवे का ना तीन लोकेशन है, तो उसको मैं साथ में बताऊंगी। ओके, तो रेलवे, रेलवे का जो आपका दार्जिलिंग वाला रेलवे हो गया, फिर नीलगिरी माउंटेन रेलवे हो गया। तो ये जो रेलवे वाला लोकेशन है ना, कालका शिमला रेलवे हो गया, ये एंड में मैं आपको बताऊंगी कि कौन से कौन से ईयर में। अभी आप फिलहाल देखिए एक बार और मैं आपका रिवाइज करती हूँ। 1983 याद करेंगे, 1984 याद करेंगे, 85 को स्किप करेंगे, 1986 याद करेंगे, 1987 याद करेंगे, नाइनटी, 1988 को स्किप करेंगे, आपका 1989 याद करेंगे। उसके बाद 89 के बाद मैंने बताया तीन प्लेस आप स्किप करेंगे और सीधा आएंगे 1983 में। 1983 में मैंने आपको दो लोग के, सॉरी नॉट 83, 1993, 1993 आएंगे। अब नेक्स्ट जो है आपका वो 2002 है। आप इस नंबर पे आएंगे। 2002 में आपका जो लोकेशन है ये महाबोधि टेम्पल कॉम्प्लेक्स है, बोधगया बिहार का, ये आपका 2002 में है। अब देखिए महाबोधि बुद्धिस्ट होता है ना, तो ऐसे आपको ज़ीरो ज़ीरो स्तूपा बनता है ना आपका, स्तूपा कैसे ऐसे अंडा आकार का स्तूपा होता है, तो ज़ीरो ज़ीरो, इससे आप महाबोधि बोध गया वाला जो टेम्पल है महाबोधि टेम्पल या, याद करेंगे। देखिए नंबर ही याद करिए 2002, ये है ना डबल ज़ीरो आपका कैसा दिख रहा है, स्तूपा के जैसा दिख रहा है ना स्तूपा, तो इससे आप महाबोधि टेम्पल 2002 वाला याद करेंगे। देखिए अभी आपको ये चीज़ डिफिकल्ट लग रहा होगा, बट बिलीव मी दो बार आप इस वीडियो को रिपीट करके देख लोगे ना, 100% मेरी गारंटी है कि ये लोकेशन आपको याद हो जाएगी। मेहनत करिए आप मेरे साथ, पक्का आपको ये सब लोकेशन याद हो जाएगा। तो 2002 हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम चलते हैं 2003 में। ओके, 2003, ठीक है, 2003 जो है, उम, ऐसे ताकतवर तीन, तीन भीम ऐसे है ना, भीम बहुत ताकतवर है, इतना पावर है, तो तीन से आप भीम को याद रखिएगा। तो ये जो भीम बेटका हो गया आपका, ये आपका 2003 वाला हो गया। ये रॉक शेल्टर्स ऑफ भीम बेटका मध्य प्रदेश वाला जो लोकेशन है आपका, ये 2003 हो गया। तीन, तीन, तीन शक्ति, इतनी ज़्यादा शक्ति किसके पास होती है? भीम के पास इतनी शक्तियाँ हैं, तीन शक्तियाँ हैं, तो भीम बेटका। Okay, next I, I hope so ये क्लियर हो गया होगा आपका। हाँ, एक बार और मैं लिख दूँ। ओके, 1983, आप मेरे साथ बोलते रहिए। 1984, 85 को स्किप करेंगे, 1986, 1987, 88 को स्किप करेंगे, 1989, ये सच है कि 8 के बाद 9 आता है सांची स्तूपा। फिर हम 2002 में जाएंगे, यहाँ नहीं 2002 से पहले हम कहाँ जाने वाले हैं दोस्तों, आप याद करो, हुमायूं का टोम नहीं देखोगे, 1993। ओके, उसके बाद हम 2002 में आ गए। 2002 के बाद हम 2003 में आए। 2003 में भीम बेटका, भीम। ओके, 2003 के बाद हमारा 2004 आया। 2004 में हमारा दो लोकेशन है, तो इसके लिए आप क्या याद करेंगे ना, देखिए तीन में तो भीम हो गया, अभी इतना ताकतवर कौन था? हम हिस्ट्री में जब याद करते हैं तो हम भीम जैसा किसको याद करते हैं? हाँ, छत्रपति शिवाजी, है ना। छ-, छत्रपति शिवाजी को हम बहुत से ताकतवर जैसा याद रखते हैं ना, तो हम भीम के बाद छत्रपति शिवाजी को याद रखेंगे 2004 में। तो इसका ट्रिक आपको याद रखना है, छत्रपति शिवाजी इतने पावरफुल थे, इतने पावरफुल थे ना कि छत्रपति शिवाजी ने अपना पाँव गड़ा दिया है। पाँव ऐसे ये हिंदी का वर्ड है ना, लेग को पाँव बोलते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे लिख सकते हो, छत्रपति शिवाजी ने अपना पाँव, हाँ, पावा गड़ा दिया है। तो इससे हम दो लोकेशन को लेंगे, एक हम छत्रपति शिवाजी टर्मिनल जिसको विक्टोरिया टर्मिनस बोलते हैं, मुंबई महाराष्ट्र वाला, अपना पाव गड़ा दिया है। तो पावागढ़ से हम चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क जो कि आपका गुजरात का पावागढ़ पार्क है उसको लेंगे। दो लोकेशन हम लेंगे, छत्रपति शिवाजी टर्मिनस और विक्टोरिया टर्मिनस, ठीक है। नेक्स्ट लोकेशन आपका पावागढ़ से छत्रपति शिवाजी ने अपना पाव गड़ा दिया है, तो हम पावागढ़, चंपानेर पावागढ़ पढ़ेंगे गुजरात वाला। चलो दोस्तों, आई होप सो इतना क्लियर हो गया। नंबर्स लिख दूं मैं वापस से? हाँ ओके, मैं लिखती हूँ, आप हम मेरे साथ रिवाइज किए। 1983, 1984। देखो दोस्तों, मैं अब इस चीज़ को कितना ईजिली बिना, आ, आ, किसी चीज़ को फॉलो किए हुए इस चीज़ को मेमोराइज कर सकती हूँ, क्योंकि ये कैसे पॉसिबल हुआ? ये पॉसिबल हुआ बिकॉज मैंने बार बार प्रैक्टिस किया हुआ है इस चीज़ को। 1986, 1987, 88 को स्किप करेंगे हम तो आएगा 1989। फिर हम तीन बार इस चीज़ को स्किप करेंगे तो हमारा आएगा 1993। उसके बाद फिर हम जाएंगे 2002 में। 2002 क्या है देखो, हम्म, 2002 के बाद हम जाएंगे 2003 में, 2003 के बाद हम जाएंगे 2004 में। आप लोकेशन मेरे साथ देखिए, नंबर्स को देख करके बताइए। 1983 में हमारा चार लोकेशन था, अजंता, एलोरा, आगरा एंड ताजमहल। 1984 में मैंने आपको क्या बोला था? अ, 1984 में मैंने आपको कोणार्क टेम्पल बोला था और महाबलीपुरम बोला था। 1986 का मैंने आपको ट्रिक बताया था, हमने गोवा के खजूर पे फतेह की, Hampi, churches of Goa, Khajuraho and Fatehpur Sikri. उसके बाद 1987, 1987 का मैंने ट्रिक क्या बताया था? एलिफेंट पत्ते खाता है एंड चोला पहनता है, एलिफेंटा केव्स, पतड़कल, पतड़कल जो आपका कर्नाटका में, and Chola, the great Chola temples. उसके बाद 1989, ये सच है कि 8 के बाद 9 आता है, सांची स्तूपा। फिर 1993 में मैंने आपको बोला दो दिल्ली का लोकेशन याद करना है, तो कुतुब मीनार और हुमायूं टॉम। फिर आप जाएंगे 2002 में, 2002 में 0 0 मैंने आपको बोला ये स्तूप के जैसा दिखता है, तो ये हो गया आपका महाबोधि टेम्पल बोध गया। 2003, 3 मतलब तीन तीन शक्तियाँ बहुत पावरफुल भीम के जैसा, तो भीम से आपका भीमबेटका हो गया। और जब हम भीम को याद करें तो 2004 में हम याद करेंगे छत्रपति शिवाजी ने अपने पाँव गड़ा दिया है, तो छत्रपति शिवाजी टर्मिनस और शंपनार पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क जो गुजरात का है। आई होप सो दोस्तों इतना लोकेशन आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट डेट के पास। नेक्स्ट डेट जो है वो 2007 का है। हाँ, 2007 का है। तो सपोज आप दिल्ली आए हैं, ओके, दिल्ली आए हैं तो आप अपने दोस्तों के साथ साथ जाएंगे ना रेड फोर्ट देखने के लिए। 2007 सात सात रेड फोर्ट देखने के लिए गए, हाँ रेड फोर्ट, तो कितना होगा 2007 में 7 आता है ना, तो आप इस चीज़ को ऐसे याद रखेंगे, सात सात कहाँ गए आप अपने दोस्तों के रेड फोर्ट घूमने के लिए गए, ठीक है। आप, हम्म, ऐसा होता है ना कि रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे में भी बोलते हैं, या फिर कभी भी आप दिल्ली आते हैं तो चलो रेड फोर्ट देख करके आएंगे, क्योंकि वहाँ पे कैसे हमारा स्पीच, अ, एग्जीक्यूटिव्स के द्वारा हमारा, अ, स्पीच दिया जाता है वहाँ पे, तो सबका मन होता है ना रेड फोर्ट देखने का, तो साथ साथ जाएंगे। 2007 में आपका रेड फोर्ट कॉम्प्लेक्स हो गया। अब 2010, हाँ 2010 के लिए बहुत इंटरेस्टिंग ट्रिक है, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। देखिए 2010, हाँ ओके 2010, तो ये 20 जो है ना 10 में बन गया, ये जादू नहीं हुआ, 20 हाफ होके 10 बन गया, तो जंतर मंतर जादू राजस्थान। तो 2010 आपका, समझ रहे हो आप ट्रिक, बहुत इंटरेस्टिंग ट्रिक ट्रिक है। 20 आपका क्या हो गया, अचानक से 10 हो गया, 2010, ठीक है, हाफ हो गया। तो कैसे हुआ, जादू से हुआ, जंतर मंतर बोलते हैं ना, आबरा कडाबरा जंतर मंतर। तो 2010 में कौन सा लोकेशन डिक्लेयर हुआ है आपका, जंतर मंतर। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको क्या ध्यान देना, ये जंतर मंतर दिल्ली वाला जंतर मंतर नहीं, ये जंतर मंतर जयपुर वाला जंतर मंतर है, नॉट दिल्ली वाला जा-, जंतर मंतर। तो ये आपको 2010 की लोकेशन हो गई। अब हम चलते हैं नेक्स्ट लोकेशन 2013 की। 2013 में देखिए राजस्थान की कुछ फोर्ट्स हैं, वो राजस्थान की टोटल सिक्स फोर्ट्स हैं, सिक्स हिली फोर्ट्स हैं जिसको डिक्लेयर किया गया था आपका World Heritage Sites. तो सिक्स फोर्ट्स में आपको सिक्स का सिक्स नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो इसका कोई ऐसा खास ट्रिक नहीं बन पा रहा था और चार फोर्ट्स के नाम याद करने थे, तो मैंने ऐसे बस जी के राजसी ये ऐसे बनाया है मैंने, ये ऐसा आप नॉर्मली भी इसको याद कर सकते हैं। तो जी से आपका हो जाएगा गैग्रॉन, ये गैग्रॉन फोर्ट है आपका राजस्थान में, ठीक है। के से आपका कुंभलगढ़, ये आप नॉर्मली भी याद करने की कोशिश करिए इस चीज़ को। के से आपका कुंभलगढ़ हो गया, जी के हो गया। तो आर से राज, मतलब राजा लोग का जी के क्या होता है, अच्छा नहीं होता है, राजसी का जी को अच्छा नहीं होता है ऐसे। तो जे से गैग्रॉन, के से कुंभलगढ़, आर से क्या होगा, रणथंबोर का नाम तो सुना ही होगा आपने, रणथंबोर। ए से आम्बेर, आम्बेर का नाम किसने नहीं सुना होगा, आम्बेर की फोर्ट। जे से जैसलमेर, बहुत प्यारी सी जगह है जैसलमेर, जैसलमेर। और सी से आपका चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़। तो ये छह फोर्ट्स जो है 2013 में, ओके, ये छह फोर्ट्स जो है आपका डिक्लेयर हुआ था। आ, क्या डिक्लेयर हुआ था ये आपका छह फोर्ट World Heritage Sites जो कि आपकी राजस्थान की है, तो 2013 में। अब देखिए जब हम ऐसे राजस्थान के फोर्ट्स के बारे में बात कर रहे हैं, जी के राजसी, मैंने बोला राजा का फोर्ट, ऐसा ना ट्रिक ऐसे आप, आप याद किए ना, जी के राजसी, गैग्रॉन, कुंभलगढ़, रणथंबोर, आमेर, जैसलमेर, चित्तौड़गढ़। तो जब आप राजा के बारे में बात करें तो रानी के बारे में बात नहीं करिएगा। तो 2013 अगर राजा के लिए है तो 2014 रानी के लिए है। रानी की वाव, ये क्वीन स्टेपवेल्स है जो गुजरात में है, ये डिक्लेयर हुई है 2014 में है। देखो बहुत ईजिली आप चीज़ों को रिलेट करके याद कर सकते हैं। तो 13 आपका 13 में क्या हुआ, हाँ 13 में बहुत सारा किला मतलब फोर्ट्स हुआ, सब राजा से रिलेटेड फोर्ट्स हुआ आपका। तो 14 में रानी से रिलेटेड है, रानी की वाव। अब हम 2016 में आएंगे। 2016 में हमारा दो लोकेशन है, ओके। इसको याद करने के लिए आप ऐसे ध्यान दें कि आजकल लोग इतना ज़्यादा अपने बच्चों को पढ़ाने लिखाने में ध्यान दे रहे हैं, आप इस चीज़ को ऐसे ध्यान रखिएगा कि 16 साल की उम्र में उसने नालंदा में आर्किटेक्चर की पढ़ाई की, 16 साल की उम्र में, ठीक है, 16, ये ऐसे ट्रिक है, साल की उम्र में नालंदा में आर्किटेक्चर की पढ़ाई की। तो इससे हम कैसे याद करेंगे? 16 मतलब 2016, हाँ, नालंदा में पढ़ाई की। कहाँ पढ़ाई की? नालंदा। तो ये हो गया archaeological site of Nalanda Mahavihara, Nalanda university जो बिहार में है। तो ये कब डिक्लेयर हुआ? 2016। किसकी पढ़ाई की दोस्तों? आर्किटेक्चर की। तो आर्किटेक्चर से आपका सेकंड साइड निकल के आता है the architectural work of Le Corbusier, जो आपका कैपिटल कॉम्प्लेक्स चंडीगढ़ का है। ओके, ये आप देख रहे हैं पिक्चर्स में सारा सब चीज़ का पिक्चर्स यहाँ पे लगाया हुआ है। The architecture, architectural work of Le Corbusier and outstanding contribution to the modern movement. तो 16 साल की उम्र है उसमें किसकी पढ़ाई की? आर्किटेक्चर की पढ़ाई की। इतनी क्लियर हो गई आपको? हम्म, ओके। नेक्स्ट हमारा 2018, अब हम बहुत करीब पहुँच चुके हैं सेशन को कंप्लीट करने के लिए। 2000 आपका 18 आ गया। 2018 आई थिंक, हाँ ये मिस किया था हमने। 2018 में आपका 2017 होता है। देखिए ऐसे बोलते हैं ना, 17 एक बहुत अहम डेट है, बहुत इंपॉर्टेंट डेट है। बहुत लोग स-, 17 को बहुत लकी भी मानते हैं। मैं भी ऐसे बोलती हूँ 17 17 17 is my lucky number because like my date of birth date is like 17, so I will always say 17 एक बहुत अहम नंबर है। तो 2017 में आपकी अहम से हो गया Ahmedabad, historic city of Ahmedabad 2017, तो आपका 2017 कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट 2018 आपका बहुत लेटेस्ट है, Victorian Gothic and deco ensembles of Mumbai. ये मुझे बिल्कुल याद करवाने की ज़रूरत नहीं है आपको क्योंकि ये बिल्कुल रीसेंट है, तो ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट 2019 जयपुर सिटी राजस्थान, तो आपको जयपुर 2019 हो गया। लेटेस्ट जो करंट अफेयर्स है 2021 में दो साइट्स डिक्लेयर किए हैं, that is Kakatiya Rudreshwara Ramappa temple जो तेलंगाना में है एंड धोलावीरा। ये बिल्कुल भी कोई ट्रिक्स की ज़रूरत नहीं है, करंट अफेयर्स है, बिल्कुल आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। तो दोस्तों आई होप सो कि मैंने आपको सारा, नॉट आई होप सो, मैंने आपको सारा कल्चरल साइट्स जो है वो बता दिया है, एक्सेप्ट मैंने आपको रेलवेज़ के बारे में नहीं बताया है। 3 रेलवे का लोकेशन है और 3 ईयर में मैं वो आपको बता दूंगी, लेकिन ये सारा लोकेशन अब आपको याद हो जाना चाहिए। ओके, रेलवे की बात करेंगे ना दोस्तों, तो रेलवे जो है 3 फेज में 3 डिफरेंट डिफरेंट जगह में डिक्लेयर की गई है। एक दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे है, और आज ही मैंने पढ़ाया है कि दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे को आपका वीपो के लिस्ट में डाला गया है। वीपो का, अ, वीपो मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, उसके लिस्ट में आपका दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे आया है। तो आपको एक दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे याद करना है, नीलगिरी माउंटेन रेलवे याद करना और कालका शिमला जी रेलवे आपको याद रखना है। अब इसमें आपको लोकेशन याद रखना है। दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे वेस्ट बंगाल में है, ये 1999 में डिक्लेयर हुई थी। ओके, नीलगिरी वाली जो आपकी है, नीलगिरी वाली, नीलगिरी कहाँ है? नीलगिरी ऑब्वियसली नीलगिरी कहाँ होगी, नीलगिरी थोड़ी ना नॉर्थ ईस्ट में होगी, साउथ इंडिया में है। ये 2005 में डिक्लेयर हुई थी। ये डिफरेंट डिफरेंट लोके-, डेट्स में हुई है। और कालका शिमला जी वाली जो आपकी है ये 2008 में हुई है। अब बताओ कालका जी शिमला कहाँ है? कालका जी शिमला, शिमला कहाँ है दोस्तों? हिमाचल प्रदेश में है, ठीक है। माउंटेन रेलवेज ऑफ इंडिया के अंदर में आता है, तो ये कालका शिमला जी रेलवेज हुई है। तो 1999, 2005 एंड 2008 मैंने आपका ए टू जेड जो साइट्स है, cultural साइट्स, वो बता दिया है, ठीक है। टोटल थर्टी, थर्टी टू साइट्स प्लस मैंने आपको तीन रेलवेज के बारे में भी बताया है, ओके। तो सारा साइट्स मैं आपको बता चुकी हूँ, तो ये सारा आपको ध्यान होना चाहिए। तो चलिए फटाफट ना दोस्तों, अब एक बार हम शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं इस चीज़ को, ठीक है। आप मेरे साथ देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे 1983 की। मैंने बताया थ्री प्लस वन फोर, मतलब हम चार लोकेशन के बारे में बात करेंगे। हम अजंता बोलेंगे, एलोरा बोलेंगे, हम ताजमहल घूमने के लिए गए थे कहाँ, आगरा फोर्ट में, चार लोकेशन हो गया। फिर हम 1984 सेकंड नंबर पे, यहाँ पे हम दो लोकेशन को याद करेंगे। सबसे पहले हम सन टेम्पल को याद करेंगे, हम्म, सन टेम्पल कोणार्क वाला, और यहाँ पे हम महाबलीपुरम को याद करेंगे, महाबलीपुरम। फिर हम 1985 को तो हम स्किप कर रहे हैं, 1986 में आएंगे। 1986 में हम चार लोकेशन को याद करेंगे। चार लोकेशन में मैंने आपको ट्रिक क्या बताया था, हमने गोवा के खजूर पे फतेह की, मतलब अब हम बोलेंगे हम्पी, गोवा का चर्चेस, खजुराहो, खजुराहो, फतेहपुर सिकरी, फतेहपुर सिकरी। उसके बाद हम वापस से 1987 में आएंगे। 1987 में क्या जो साइट्स है, टोटल कितने साइट्स है 1987 में? तीन साइट्स। कौन कौन सा? एलिफेंट पत्ते खाता है और चोला पहनता है, एलिफेंटा, पतड़कल, पत्तडकल और आपका the great Chola temples. Okay, 1988 को हम स्किप करेंगे, हम 1989 लिखेंगे। 1989 में एक, ये सच है कि 8 के बाद 9 आता है, तो सांची स्तूपा, ठीक है। सांची स्तूपा के बाद हम 1990, 91, 92 को स्किप करेंगे। तीन चीज़ नंबर स्किप किया है, हमारा 1993 आता है। 1993 में दिल्ली को अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया, तो हम दिल्ली को डिस्कस करेंगे। इसमें हम सबसे पहले कुतुब मीनार जाएंगे, कुतुब मीनार जाएंगे और हुमायूं टोम जाएंगे, हुमायूं टोम्ब हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद फिर हम आएंगे 2002 में। 2002 में ये देखिए जीरो जीरो महाबोधि के जैसा दिख रहा है, तो आपका ये हो गया बोध गया महाबोधि टेम्पल। हम्म, फिर 2002 के बाद 2003, 3 मैंने बोला ताकतवर, एक साइड भीम, तो आपका हो गया भीम बेतका। फिर 2003 के बाद 2004 आएगा। 2004 में भीम कौन है? छत्रपति शिवाजी। और छत्रपति शिवाजी ने क्या किया? अपना पाँव गड़ा लिया है, तो आपका शिवाजी टर्मिनल हो गया। और एक आपका शंपनेर, शंपनेर पाव गड़ा दिया ना, शंपनेर पावागढ़, पावागढ़ हो गया आपका 2003। 2003 के बाद आपका 2007 आता है। हम साथ साथ कहाँ गए थे दोस्तों? स्पीच सुनने के लिए गए थे ना रेड फोर्ट में। तो एक लोकेशन आपका है आपका रेड फोर्ट 2007 में। 2007 के बाद आपका 2010 आता है। देखिए ये जादू हुआ है ना, 2010 में बन गया है, तो ये क्या हुआ? जादू, जंतर मंतर, ओके, जंतर मंतर। फिर 2013, 13 में मैंने बताया कि हम किसकी बात करेंगे, फोर्ट्स की बात करेंगे। छः फोर्ट, जी के राज सी, ये छः फोर्ट याद करेंगे, मतलब गैग्रॉन, कुंभलगढ़, रणथंभौर, आमेर, जैसलमेर एंड छत्तीसगढ़। अब, अ, चित्तौड़गढ़। अग-, अग-, अगर हम राजा के बारे में बात कर रहे हैं तो 2014 में हम रानी के बारे में बात करेंगे, रानी की वाव जो गुजरात में। 2014 हो गया। 2016, 2016 में 16 साल की उम्र में क्या किया था? 16 साल में नालंदा में आर्किटेक्चर की पढ़ाई की थी, तो आपका क्या हो गया? नालंदा यूनिवर्सिटी हो गया। और आर्किटेक्चर आपका ली, अ, जो ली कॉर्बेजियर आर्किटेक्चर है, आर्किटेक्चर ली कॉर्बेजियर, अ, कौन से लोकेशन की? चंडीगढ़ की, वो हो गई। 2016 के बाद देखिए 2017 क्या है, बहुत अहम नंबर है, 2017 इज़ अहम नंबर, तो ये हो गया अहमदाबाद का सिटी। 2018 बहुत फ्रेश है, Victorian Gothic, Victorian Gothic art, art deco Mumbai वाली। 2019 में हमारी जयपुर सिटी हुई है और 2021 में हमारा Ramappa temple, Rudreshwara temple, Ramappa temple, अ, और आपका धोलावीरा, तो ये आपको याद करना चाहिए। Apart from all these sites तीन हमारी रेलवेज हैं। एक हमारा हो गया दार्जिलिंग रेलवे, ओके, एक हो गया हमारा नीलगिरी रेलवे, नीलगिरी, और एक है हमारा कालका जी शिमला। इसमें हमारा दार्जिलिंग रेलवे 1999, नीलगिरी 2005 एंड कालका जी Shimla what was the date, can anyone recall? 2008। तो ये आपका सारा कल्चरल साइट्स हो गया है। अब नेक्स्ट जो हमारा बचता है वो नेचुरल साइट्स बचता है, जो मैं आपको ट्रिक्स के साथ सेकंड वाले वीडियो में लेकर के आऊँगी। तो दोस्तों आई होप सो ये सारा concept, it is not a concept, I think trick, uh, दिमाग में फिट हो गया होगा, चीज़ें आप मेमोराइज कर लिए होंगे। तो फिर thank you, please like share and subscribe the channel. और, uh, सेशन के पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को फॉलो करें जिसका नाम सेवन लर्नर्स है, सेवन लर्नर्स। सो चलो दोस्तों, thank you, have a good day, bye bye.